हैपी बड़े हर्फीद रम तुम यहां कैसे ? मुझे तुमसे मिलना था ना तुम्हारा बड़े था तुम्हें तुम्हारे पास चलाया अहां पर तुम तो दो दिन के लिए विजन स्ट्रिप पे गए हुए थे ना ? अहां वो शाव आरे वो सब काम करके आरहा हूं और यह लो तुम्हारा ंणा अच्या यहओ हम चलो हम बहार चलो के बाद करते भातें और तुम यहां पर कैसे समय तुम से पूछ ना जाता है तुम्हें तो मैंने ओफिस के काम से दो दिन के लिए बाहर बेजाता ना? तुम यहा कहते हैं? Harprit, क्या चल रहा है यह सब? Ram, तुम भाहर चलो, मैं तुम्हे सब कुछ बता के हूँ Harprit, Ram, मैं तुमारी गल्फरेंट को फिस्ते छे मेनी से रेट कर रहा हूँ Sir, Sir, आप यह क्या बोल रहा है, Sir? Harprit, तुमने एक बार भी मेरे बारे में नी सोचा Harprit, मैं चलता हूँ, मैं तुम से बाने बात करता हूँ Harprit, मुझे जवाब दो ना यार, तुमने ऐसा क्यों किया? क्या जवाब दूमें तुमें? हम जिस कंपनी में एंपलोई हैं, वो उस कंपनी के बोस हैं और जो ग्रोथ मुझे उनके साथ मिल सकती है, वो तुम्हारे साथ कभी नहीं मिल सकती अच्छा, तो तुम्हें ग्रोथ चाहिए तुम्हारे लिए मेरा प्यार कोई मैटर नहीं करता ड्राम, लाइफ ना प्यार से नहीं चलती, पैसा चाहिए होता है अरे हरपीत, मैंने तुम्हें बताया था ना, मेरा एक बिजनस प्लान है और उसे मैं बहुत जल्दी एग्जेक्यूट करने वाला हूँ हरपीत, मुझे थोड़ा सा टाइम और दे दो, प्लीज तुम एक ब्रेंड़ बैग तो अफोर्ड मी कर सकते हैं ये लोकल सा बैग उठा के ले आए मेरे लिए तुम सिर्फ और सिर्फ मेरे नीट्स पूरी कर सकते हैं वो मेरे शोग पूरे कर सकता है हरपीत, प्लीज मुझे थोड़ा सा टाइम और दे तो, प्लीज मैं तुमारे सारे के सारे शोग पूरे करूँगा प्लीज हरपीत I'm sorry रापी, it's over now हरपीत सुनो न, हरपीत सुनो तो हरपीत, तुम यहाँ, हरपीत, कैसी हो तुम? मैं अच्छी हो, तुम कैसे हो? मैं ठीक हो और यह कार कब ली तुमने? यह कार तो मैंने तुम एक बिजनस के बारे में बताया था मेरे पास एक बिजनस प्लान था तो फिर तुम तो छोड़के चली गई थी फिर मैंने वह बिजनस स्टार्ट किया तो चल गया वैसे कुवर कैसा है? तुम दोनों ने शादी कर ली या तुम दोनों अभी भी ऐसी रह रहे हो? हम एक्चली मैंने कुवर को किसी और के साथ देख लिया था तो ब्रेक अप हो गया हमारा आप सेड यार यह बैक तो वही है जो मैंने तुमें गिफ्ट किया था हाँ एक्चली मुझे बहुत अच्छा लगता है राम मैं क्या बोल रही थी कि क्या हम दुबारा से शुरू कर सकते हैं चलो बेभी चलते हैं शॉपिंग होगी मेरी होगी शॉपिंग आयत यह हर्पित है हर्पित यह मेरी वाइफ आयत है हाई हर्पित हाई आयत तुम दो मिनट गाड़ी में बैठो मैं आता हूँ ठीक है जल्दी आना क्या कह रही थी तुम हर्पित कि दुबारा से स्टाट करते हैं तुम तो मुझे किसी और के लिए छोड़ के गई थी ना और तुम्हारे लिए तो प्यार मैटर ही नहीं करता तो अब फिर ये फालतो की बाते क्यों कर रही हो कि दुबारा से स्टार्ट करते हैं तुम्हें पता है हर्पित तुम्हारे जाने के बाद मेरी लाइफ में आयत आई जिसने मेरा बिजनेस प्लान सुना मुझे मॉटिवेट किया बिजनेस करने के लिए और आज में जो कुछ भी हुना उसमें आयत का बहुत बड़ा हाथ है तो तुम्हें क्या लगता है जब वो मेरे बुरे वक्त में मेरे साथ थी और आज जब मैं सक्सेस्फूल हो गया हूँ तो मैं उसे छोड़ दूँगा तो मैं तुम्हारे लिए विश्च कर सकता हूँ कि तुम्हें एक अच्छा लाइफ पार्टनर मिले जो तुम्हारे सारे के सारे शौक पूरे करें ना कि तुमसे प्यार करें